नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं गोपाल और आप देख रहे हैं आपका अपना खास चैनल Pilot Gopal Official. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ऑफिसर्स के बारे में जिसके बारे में कहा जाता है वो सबकी इनकम पर रखते हैं नज़र, वो सबकी इनकम पर रखते हैं नज़र, उसका नाम है इनकम टैक्स ऑफिसर। आज हम इनकम टैक्स ऑफिसर्स के मंथली salary कितना होता है, साथ में यह भी जानेंगे कि इनकम टैक्स ऑफिसर बनने के लिए वह प्रोसेस क्या है, यानी सिलेक्शन ऑफ प्रोसेस क्या है। सो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों जो मेरे न्यू व्यूअर्स हैं, जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकॉन के ऑल बटन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह का informative और इंटरेस्टिंग जानकारी सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो दोस्तों चलते हैं टॉपिक पर। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि टैक्स दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यक्ष कर, एक अप्रत्यक्ष कर। अगर इंग्लिश में कहें तो डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट। तो जो कि हमारे salary पर यानी हमारे वेतन पर जो हम अपना टैक्स देते हैं वह प्रत्यक्ष कर के श्रेणी में आता है। आज हम बात कर रहे हैं कि इनकम टैक्स पर जो ऑफिसर हमें टैक्स लगाती है उनका salary क्या होता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इनकम टैक्स ऑफिसर बनने के लिए प्रक्रिया क्या है, प्रोसेस क्या है। इसमें भर्ती के लिए cgl यानी ssc के तरफ से एक वैकेंसी निकलता है जो कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का होता है, जिसका कि वैकेंसी लगभग हर साल निकल ही जाती है। और अगर हम उसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो इनके लिए ग्रेजुएशन इन एनी सब्जेक्ट यानी ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में आपका होना ज़रूरी है। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो आपका कोई भी परसेंटेज होगा वो चलेगा। ऐसे इसमें बहुत सारे पोस्ट होते हैं, किसी किसी में रिक्वायर होता है परसेंटेज का। सो आप जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो एक बार चेक कर लीजिएगा। तो इसमें सिलेक्शन के लिए आपका मिनिमम एज 21 होना चाहिए और मैक्सिमम 27। और जो भारत सरकार के द्वारा रिलेक्शन है एज में, ओबीसी के लिए 3 इयर्स और एससी एसटी के लिए 5 इयर्स, साथ ही पीडब्ल्यूडी के लिए 10 इयर्स का रिलेक्शन है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि इसके कितने स्टेज में एग्ज़ाम होते हैं। तो दोस्तों इसमें 4 स्टेज में एग्ज़ाम होते हैं, जिसको कि टायर 1, टायर 2, टायर 3 और टायर 4 कहते हैं। टायर 1 में आपका पीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, जिसमें कि 100 क्वेश्चन रहते हैं। और टायर 2 जिसे कि मेंस कहते हैं, उसमें 200 क्वेश्चन रहते हैं।
और इसमें थ्री पेपर्स होते हैं, यानी कहे तो मेंस में जो है आपको थ्री पेपर्स देने होते हैं। अगर हम टायर थ्री की बात करें तो टायर थ्री डिस्क्रिप्टिव टाइप के होते हैं, इसमें आपको पेपर और पेन बेस्ड होता है, यूँ कहे तो रिटन एग्जामिनेशन होता है। तो तीनों को क्वालिफाई करने के बाद आपको टायर फोर के लिए कॉल आएगा, जिसमें कि आपका सीपीटी, सीपीटी और डेस्ट का टेस्ट होता है। सीपीटी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट और डेस्ट का फुल फॉर्म होता है DEST, data entry speed test. तो दोस्तों चारों क्वालिफाई करने के बाद आपके घर पर ज्वाइनिंग लेटर आता है। ज्वाइनिंग के बाद जब फर्स्ट इंडिपेंडेंट ड्यूटी करेंगे आप, आपका पे लेवल सेवन रहेगा। तो अगर हम बेसिक की बात करें तो बेसिक आपका रहेगा चवालीस हज़ार नौ सौ। साथ ही बेसिक के, के अनुसार आपका डीए होता है, जो अभी जो वर्तमान में थर्टी एट परसेंट। अगर हम मंथली बेसिक की बात करें तो आपका बेसिक हो जाएगा सत्रह हज़ार बासठ रुपया। उनके बाद आपका जुड़ता है H R A, house rent allowance. ये तीन प्रकार के होते हैं, एक्स, वाई और जेड, जो कि metro city, non metro city और रिमोट एरिया के लिए होता है। अभी मेट्रो सिटी के लिए सत्ताईस परसेंट, जो अर्बन है उनके लिए अठारह परसेंट यानी अठारह परसेंट, जो रिमोट एरिया में रहते हैं उनको बेसिक का नाइन परसेंट मिलता है। तो इस तरह से अगर आप एक्स टाइप की सिटी में रहते हैं यानी मेट्रो सिटी में रहते हैं, बेसिक का सत्ताईस परसेंट कैलकुलेट करने पर बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपया होता है। अगर आप वाई टाइप के सिटी यानी अर्बन एरिया में रहते हैं तो बेसिक का अठारह परसेंट मिलेगा। अगर आप जेड टाइप में रहते हैं यानी बेसिक का नौ परसेंट मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं टीए का। टीए भी दो तरह से मिलता है। टीए अगर आप सिटी में रहते हैं तो छत्तीस सौ प्लस डीए, और अदर प्लेसेस में रहते हैं तो अठारह सौ प्लस डीए। टीए के रूप में आपको मिलेगा अड़तालीस सौ चौबीस रुपया। उनके बाद आता है डीए ऑन टीए, तो ये भी दो प्रकार के होते हैं। एक्स टाइप यानी मेट्रो सिटी के लिए छः सौ बारह रुपया मिलेगा। साथ ही आपका फ्यूल जो है तीस लीटर पर मंथ मिलता है, जो कि अदर अलाउंसेस है। अगर पर मंथ तीस लीटर पेट्रोल का अगर हम कॉस्ट ऐड करते हैं तो कैलकुलेट करने पर लगभग जो है कम से कम मिनिमम रेट में अगर देखें तो तीन हज़ार रुपया हो जाता है। तो बेसिक के साथ साथ सारे अलाउंसेस को जब हम ऐड करते हैं तो हम पाते हैं कि लगभग जो है बेरासी हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपया ग्रॉस सैलरी बनता है। चलिए अब जानते हैं कि इसके सैलरी में क्या-क्या डिडक्शन होता है। तो डिडक्शन के रूप में पहला होता है एम्प्लॉय इंश्योरेंस। नहीं, आप अगर कोई गवर्नमेंट सर्विस में हैं तो उनका जो इंश्योरेंस होता है उनके लिए आपका thirty rupees per month deduction होता है। दूसरा इसमें स्टेट प्रोफेशनल टैक्स लगता है जो कि दो सौ रुपया होता है। उनके बाद N P S new pension scheme में लगभग छः हज़ार रुपया करता है। तो इस तरह से अगर टोटल डिडक्शन को कैलकुलेट करते हैं तो हम पाते हैं छः हज़ार दो सौ सैंतालीस रुपया होता है। ग्रोस salary में रिकवरी को डिडक्शन करते हैं तो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का पर मंथ का salary लगभग छिहत्तर हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपया आता है। ये सारे डिटेल मेट्रो सिटी का है जो कि मेट्रो सिटी में रहते हैं। इसके साथ ही और सारे अलाउंसेस मिलता है, जैसे कि dress allowances, medical allowances, yearly bonus और बहुत सारे अलाउंसेस है जो इनके साथ इंक्लूड होता है और एनुअली मिलता है। अगर सारे अलाउंसेस को ऐड कर दिया जाए तो एक इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का मंथली salary अगर जोड़ते हैं तो लगभग 80 से नब्बे हज़ार रुपया पर मंथ हो जाता है। तो दोस्तों अभी जो वैकेंसी आई है, आप अगर उसमें फॉर्म फिलअप किए हुए हैं तो इस salary को देख करके आप मोटिवेट हो सकते हैं। सो आप salary को आप माइंड में रखिए और कंटिन्यूस लगातार आप मेहनत कीजिए और हम उम्मीद करते हैं कि आप जरूर सफल होंगे। दोस्तों एक कहा गया है, लक्ष्य को पाने के लिए यदि तन मन धन को लगा देते हैं, लक्ष्य को पाने के लिए यदि आप तन मन और धन को लगा देते हैं, कुंडली के सितारे भी अपने जगह बदल देते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।